देश भर में महिलाए जवेलरी की दिवानी होती हैं उन्हें कोई भी जवेलरी पहना दी जाए तो वहें बड़ी खुशी से पहनी हुई नजर आएंगी सोने और चांदी से बने गहने महिलाए होते हैं फिर महिलाए के पास विकल्प के रूप में आर्टिफीशियल जवेलरी विकल्प होती है जो कि महिलाए नहीं होती है उसे आसानी से हर कोई खरीद लेता है आज हम आपको कागस से बनी जवेलरी के बारे में बताते हैं जी हाँ यहां बात आपको हैरान कर देगी कागस से भी कोई जवेलरी बनती है राजस्तान की मरू नगरी के नाम से विख्यात शहर भीकानीर में अंजली ने यह काम कर दिखाया इसने अलग अलग तरह के कागस से अन्यों को तरह के कई गहने बनाने शुरू किये थे अब यहां गहने लोगों की पसंद भी बनते जा रहे हैं अंजली के पास कई तरह के कागस से बनाए जवेलरी की ओडर आते हैं वहें बहुती खूबसूरत गहनों का निर्मान करती हैं यहां तक कि अंजली के द्वारा बनाये गहने पहले अपने घर के आसपास में प्रसिद्धी पाने वाल प्रसिद्धा केके सिंग ने चैं़ झिए कोरट हैं रचेस्तानी आद्ट इह सकते हैं और भी कोने माटा यहाला भी है कागज से बने वी ये ये वी देखिए हट के अलग-अलग छीजें हैं जो कहीं नहीं एंटिक भी लगती है और देखने भी बहुत सुंदर बनाने वाली हैं अंजली आचारे, बीका नेर की रहने वाली अंजली आचारे, बात चरते हैं अंजली से, अंजली तुम ये सब है इसके जुखने के लिए रखते हैं उसके ऑपर डिजाइन सेसियर इसके इसrama में दिजाइन कि कुछ चीजें देखी हमने, इनमें ज्यादा तरशीजे राजरतानी से समंदित कह सकते हैं, कि जुल्री है, कैसे, क्या-क्या, क्या-क्या बना लेती है, जैसे बोर्ला, सीजफुल, माथा पट्टी, हजफुल, पगफुल, कंगन, और चंद्रहार,